So hello everyone, exam toppers में आप सभी का स्वागत है। UPSSSC PET 2023 के लिए ये हंड्रेड डेज क्रैश कोर्स चल रहा है, जिसमें आज दूसरा दिन है। हर दिन आपको सौ एम सी क्यू जो है कराए जाएंगे, ठीक है। हर दिन आपको सौ एम सी क्यू कराए जाएंगे, जिसमें भारतीय इतिहास, भूगोल, सामान्य विज्ञान, स्वतंत्रता आंदोलन, अर्थशास्त्र, सामान्य जागरूकता, स्टैटिक जी के, भारतीय, भारत का संविधान और करंट अफेयर्स से संबंधित जो क्वेश्चन इसमें इंक्लूड रहेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। और साथ ही में अगर आप किसी अन्य एग्जाम की भी तैयारी अगर आप करंटली कर रहे हैं, जैसे कि यूपी पुलिस या आर ओ आर ओ, उसके लिए भी ये वीडियो जो है बहुत महत्वपूर्ण रहेगी। इसलिए वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जैसे कि आने वाली वीडियोज़ जो हैं आपको मिल जाएंगी इससे। तो चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं क्वेश्चन आज के। सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से विशाल स्नानागार के अवशेष मिले हैं? ऑप्शन है हड़प्पा, लोथल, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा। तो इसमें जो मोहनजोदड़ो है, ऑप्शन सी, सिंधु घाटी सभ्यता का जो मोहनजोदड़ो जो शहर था, यहाँ से विशाल स्नानागार के जो अवशेष जो हैं मिले हैं। मोहनजोदड़ो वर्तमान में है कहाँ पर? तो वर्तमान में पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। मोहनजोदड़ो जो है ये वर्तमान में पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। इंडिका नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? ऑप्शन है कालिदास, कौटिल्य, हरिसेन या मेगस्थनीज। तो इसमें जो इंडिका नामक जो ग्रंथ है, इसकी जो रचना करी, ये करी मेगस्थनीज ने। और इंडिका में जो किसकी बात करी गई है, मतलब किस बारे में लिखा है मेगस्थनीज ने, तो लिखा है पाटलिपुत्र के प्रशासन का के बारे में, पाटलिपुत्र के प्रशासन के बारे में। और पाटलिपुत्र आज के समय में किसे बोलते हैं? पटना को। भरत और दस राजाओं के बीच दशराज युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था? ऑप्शन है विपाशा, सतुद्री, पुरुषणी या चेनाब। तो ये जो युद्ध हुआ था भरत और दस राजाओं के बीच, ये हुआ था पुरुषणी नदी के तट पर। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडलग्राम में, लुम्बिनी में, राजगृह में, कुशीनगर में। सबसे पहले देख लो कि गौतम बुद्ध का जन्म जो है कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में। कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में। और लुम्बिनी वर्तमान में कहाँ है? ये नेपाल में है। यहाँ पे ऑप्शन लुम्बिनी की जगह पे कपिलवस्तु भी मिल जाता है, ठीक है।
ठीक है, तो ये जो है लुम्बिनी जो शहर है, जगह जो है, क्षेत्र है, ये नेपाल के कपिलवस्तु में स्थित है। तो अगर कपिलवस्तु स्थान अगर क्षेत्र भी दिखता है आपको ऑप्शन में, तो यहाँ भी आपका ऑप्शन सही रहेगा। ठीक है, अगर लुम्बिनी नहीं है कपिलवस्तु है तो कपिलवस्तु भी आप टिक कर सकते हैं। गौतम बुद्ध का अच्छा जो वो था क्षत्रिय कुल क्या था, ये भी क्वेश्चन पूछता है कि गौतम बुद्ध का जो क्षत्रिय कुल क्या था, तो क्षत्रिय कुल जो था इनका वो था शाक्य। ठीक, गौतम बुद्ध का जो क्षत्रिय कुल था वो था शाक्य। विक्रम संवत का आरंभ माना जाता है सत्तावन ईसा पूर्व, सत्तावन ईस्वी, सत्तर ईसा पूर्व या अठहत्तर ईस्वी। तो विक्रम संवत का जो आरंभ माना जाता है माना जाता है सत्तावन ईसा पूर्व। ठीक, और इसकी जो शुरुआत कब कैसे क्या हुई, तो विक्रमादित्य ने, ठीक है, विक्रमादित्य द्वारा जब शकों को पराजित जब किया गया तो इसके उपलक्ष्य में, इसके उपलक्ष्य में सत्तावन ईसा पूर्व में, ईसा पूर्व में विक्रम संवत तो चलाया गया था। तो यहाँ भी ध्यान रखना कि विक्रम संवत किसके द्वारा चलाया गया, विक्रमादित्य के द्वारा। विक्रम से आपको ध्यान रखना विक्रमादित्य। गुप्त शासकों की शासकीय राजकीय भाषा क्या थी? प्राकृत, पाली, संस्कृत या हिंदी? तो गुप्त शासकों की जो राजकीय भाषा थी या शासकीय भाषा जो थी वो थी संस्कृत। ठीक, तो इसका ऑप्शन सी जो है सही होगा। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो थे श्रीगुप्त। ठीक है, और इस वंश को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है, मतलब किस वंश को कहा जाता है? तो कहा जाता है ये गुप्त वंश को। एलोरा का प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? ऑप्शन है कृष्ण प्रथम, दंतिदुर्ग, अमोघ वर्ष, कृष्ण द्वितीय। तो एलोरा का जो प्रसिद्ध शिव मंदिर है, जिसे कैलाश मंदिर भी बोलते हैं, जिसे कैलाश मंदिर भी बोलते हैं, इसका जो निर्माण करवाया था ये करवाया था कृष्ण प्रथम ने। तो ऑप्शन ए इसका सही होगा। और कृष्ण प्रथम जो है राष्ट्रकूट शासक थे। कृष्ण प्रथम जो है राष्ट्रकूट शासक थे, ठीक है। और कैलाश मंदिर है कहाँ पर? तो ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद में। कैलाश मंदिर जो वर्तमान में जो है महाराष्ट्र के औरंगाबाद में, औरंगाबाद जिले में स्थित है।
महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था? उन्नीस, सत्रह, सत्ताईस, सोलह। तो महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण किया था सत्रह बार। पहली बार कब किया था? एक हज़ार नौ ईस्वी में, और आखिरी बार किया था एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में। और यहाँ पे ऑप्शन जो क्वेश्चन है एक और इम्पोर्टेंट बन जाता है जो पूछता पूछा जाता है एग्जाम में कई बार कि महमूद गजनवी का भारत पर आक्रमण करने का उद्देश्य क्या था। ठीक है, तो उद्देश्य में आपको दो ऑप्शन जो कंफ्यूज करते हैं, जैसे कि एक ऑप्शन इसका रहेगा कि इनका उद्देश्य था इस्लाम का प्रसार करना, और एक ऑप्शन रहेगा कि लूटपाट करना। तो यहाँ पे अगर आपको इस्लाम का प्रसार का अगर ऑप्शन नहीं है तो आप लूटपाट का ऑप्शन सही कर सकते हैं, पर अगर इस्लाम का प्रसार अगर ऑप्शन में दिया हुआ है तो आपको टिक जो करना रहेगा वो रहेगा मूल उद्देश्य इस्लाम का प्रसार करना। ठीक है, तो मेन उद्देश्य क्या था जो महमूद गजनवी का, इस्लाम का प्रसार करना तथा मूर्ति पूजा को समाप्त करना। दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? अलाउद्दीन खिलजी को, कुतुबुद्दीन को, इल्तुतमिश को या बख्तियार खिलजी को? तो दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है इल्तुतमिश को। ठीक, ऑप्शन सी इसका सही होगा। इल्तुतमिश का टाइम पीरियड क्या था? बारह सौ दस से बारह सौ छत्तीस ईस्वी। इल्तुतमिश का जो टाइम पीरियड था वो था बारह सौ दस से बारह सौ छत्तीस ईस्वी। इल्तुतमिश जो है ये कुतुबुद्दीन का गुलाम था। किस राजवंश ने दिल्ली सल्तनत में सबसे कम समय तक शासन किया था? ऑप्शन है तुगलक वंश, गुलाम वंश, लोदी वंश या खिलजी वंश। तो जो दिल्ली सल्तनत में सबसे कम समय तक शासन किया था वो था खिलजी वंश। कितना शासन का टोटल जो इनका शासनकाल था वो था तीस वर्ष। और क्वेश्चन यह भी ध्यान रखें कि दिल्ली सल्तनत में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा समय तक शासन किसने किया था? तो था तुगलक वंश। इसका शासन पीरियड जो था तुगलक वंश का टोटल था चौरानवे वर्ष। तो इस समय भी आपको ध्यान रखना है, तीस वर्ष खिलजी वंश ने शासन शासन किया और तुगलक वंश ने चौरानवे वर्ष शासन किया। सबसे कम समय खिलजी वंश, सबसे ज़्यादा तुगलक वंश। अकबर के समय संपूर्ण साम्राज्य कितने सूबों में विभक्त था? अट्ठारह, इक्कीस, पंद्रह या चौदह। तो अकबर के समय संपूर्ण साम्राज्य जो है वो पंद्रह सूबों या फिर प्रांत में विभक्त था। सूबों या फिर प्रांत इसको बोल सकते हैं। तो अगर सूबों की जगह पर प्रांत लिखा हुआ है तो फिर कंफ्यूजन मत होना, एक ही बात है। तो अकबर के समय संपूर्ण साम्राज्य जो है वो पंद्रह प्रांत या सूबों में विभक्त था। यहाँ से क्वेश्चन और बनता है कि दीन इलाही धर्म की जो शुरुआत किसने करी?
दीन इलाही धर्म की शुरुआत किसने करी? तो ये करी थी अकबर ने। और यहाँ से क्वेश्चन एक और इम्पोर्टेंट है कि दीन इलाही धर्म को मानने वाला एकमात्र हिंदू कौन था? तो वो बीरबल था। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ दिए हुए हैं यूरोपीय देश और दूसरी तरफ दिए हुए हैं उनके द्वारा स्थापित प्रथम कारखाना किस शहर या किस क्षेत्र में स्थापित किया गया। तो पुर्तगाल ने अपना पहला जो कारखाना स्थापित किया कोचीन में किया, ये सही है। डेनिस ने जो यूरोपीय देश था इसने जो अपना पहला कारखाना स्थापित किया त्रैंकोबर में किया। डच ने मसूलीपट्टनम में अपना पहला कारखाना स्थापित किया और फ्रांसीसियों ने अपना पहला कारखाना स्थापित किया था सूरत में। तो यह जो ऑप्शन है सही हो जाएगा कि इसमें यही पूछ रहा है कि सुमेलित नहीं है। और सूरत में फ्रांसीसियों ने अपना पहला कारखाना स्थापित किया पर किस सन में किया? तो किया था सोलह सौ अड़सठ में, सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? Captain Hawkins, Thomas Roe, John Mindle Hall, Thomas Edward. तो जॉन मिंडल हॉल जो हैं, जॉन मिंडल हॉल जो हैं प्रथम अंग्रेज थे भारत आने वाले। ये भारत आए कब थे? तो भारत आए थे पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। किस उत्तरकालीन मुगल शासक को लंपट मूर्ख कहा जाता था? ऑप्शन है मुअज्जम को, फर्रुख सियर को, जहांदार शाह को, मोहम्मद शाह को। तो लंपट मूर्ख जो है ये कहा जाता था जहांदार शाह को। तो ऑप्शन सी इसका सही होगा। अब ये देख लेते हैं कि मुअज्जम को क्या कहा जाता था। तो मुअज्जम को कहा जाता था साहेब बेखबर, साहेब बेखबर। मोहम्मद शाह को कहते थे रंगीला और फर्रुख सियर को कहते थे घृणित कायर। ठीक है, जा जहांदार शाह को जो है मुगल शासक जो था इसको बोलते थे लंपट मूर्ख, मुअज्जम को बोलते थे साहेब बेखबर, मोहम्मद को बोलते थे रंगीला और फर्रुख सियर को बोलते थे घृणित कायर। बंगाल का अंतिम नवाब कौन था? मुबारक उद्दौला, नजमुद्दौला, सैफुद्दौला, मीर कासिम। तो बंगाल का अंतिम नवाब जो था वो था मुबारक उद्दौला। इसका शासन पीरियड क्या था? तो यह था सत्रह सौ सत्तर से सत्रह सौ पचहत्तर। ठीक है, और मुबारक उद्दौला को जो है बेताल की संज्ञा प्रदान थी, उनको जो है बेताल की संज्ञा प्रदान थी।
और बेताल की संज्ञा दी किसने थी? इम्पे ने दी थी। और इम्पे कौन थे? ये तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश थे, उस समय के ये मुख्य न्यायाधीश थे। ठीक है, तो बंगाल का अंतिम नवाब कौन था? मुबारक उद्दौला। शासन पीरियड 1770 से 1775 ईस्वी। मुबारक उद्दौला को बेताल की संज्ञा प्रदान थी और बेताल की संज्ञा दी किसने थी? इम्पे ने दी थी। और इम्पे कौन थे? उस समय के मुख्य न्यायाधीश थे। First war of Indian independence नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? S N Sen, R C Majumdar, V D Savarkar या अशोक मेहता। तो first war of Indian independence नामक पुस्तक की रचना जो करी थी, ये करी थी वी डी सावरकर ने। वेद समाज की स्थापना किसने की थी? देवेंद्रनाथ टैगोर ने, एम जी राणाडे ने, श्री राम वाजपेयी ने या श्रीधरलू नायडू ने? तो वेद समाज की स्थापना करी थी श्रीधरलू नायडू ने। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। और वेद समाज को जो है दक्षिण भारत का ब्रह्म समाज की संज्ञा जो है प्रदान की जाती है। ध्यान रखना कि दक्षिण भारत की जो है ब्रह्म समाज की संज्ञा प्रदान की जाती है किसको? वेद समाज को। पाइक विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? चित्तर सिंह, वेलुथम्पी, बक्सी जगबंधु, गोमधर कुंवर। तो पाइक विद्रोह जो हुआ था यह बक्सी जगबंधु के नेतृत्व में हुआ था। ये हुआ कहाँ था? उड़ीसा में हुआ था। ये उड़ीसा में हुआ था। और ये हुआ कब था? उन्नीस सौ सत्रह अठारह में। निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है देखना है। एक तरफ पत्र पत्रिकाएं दी हुई हैं, दूसरी तरफ संस्थापक, संपादक और संस्थापक दिए हुए हैं। तो बंगाल गजट के संस्थापक जेम्स ऑगस्टस हिक्की थे। सोम प्रकाश के संस्थापक ईश्वरचंद्र विद्यासागर थे। बंगदूत के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। तीनों ही सही दिए हुए हैं, ठीक है, उसमें देखना सम्मिलित नहीं है तो कोई नहीं है, इसलिए उपयुक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। भारत में तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास तथा बम्बई की स्थापना किस घोषणा के तहत पत्र के तहत हुई थी? अठारह सौ उनतालीस के मैकाले घोषणा में, अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच घोषणा में, रैले कमीशन से या हंटर शिक्षा आयोग से। तो इसमें जो अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच घोषणा से जो है तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास तथा बम्बई की स्थापना जो है करी गई। भारत में न्यायिक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस को, वारेन हेस्टिंग को, इम्पे को या लॉर्ड हेस्टिंग्स को? तो भारत में न्यायिक सेवा का जनक कहा जाता है वारेन हेस्टिंग को। तो इसमें कंफ्यूज मत होना दोनों में, लॉर्ड हेस्टिंग्स और वारेन हेस्टिंग्स में। तो न्यायिक सेवा का जनक कहते हैं वारेन हेस्टिंग्स को।
निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे बाद में घटित हुई थी? ऑप्शन है सिंध को अंग्रेजी समाज में मिलाया जाना, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध, तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम। तो इसमें देख लेते हैं कि जो घटना घटी है ये कब घटी है। तो सिंध को अंग्रेजी समाज में मिलाया जाना ये घटा है 1843 में। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध ये कब हुआ था? 1845 में। तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध ये हुआ 1885 में। और विधवा पुनर्विवाह अधिनियम यह आया 1856 में। तो इसमें देखना है कि सबसे बाद में घटित कौन सी घटना है। सबसे बाद में घटित हुई है 1885, ठीक है, तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध। तो ऑप्शन सी इसका जो है सही हो जाएगा। पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक कौन थे? M G Ranade, G V Joshi, S H Chiplunkar या उपरोक्त सभी। तो इसमें जो है पूना सार्वजनिक सभा के जो संस्थापक थे ये इसमें M G Ranade, G V Joshi, S H Chiplunkar ये तीनों ही थे, इसलिए इसमें उपरोक्त सभी जो सही हो जाएगा। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना कब हुई? ये हुई थी 2 अप्रैल 1870 ईस्वी को, ठीक है। पूना सार्वजनिक सभा के जो संस्था, जो स्थापना हुई वो हुई 2 अप्रैल 1870 ईस्वी को। संस्थापक कौन कौन से? तो ये तीनों थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? Alfred Webb, George Yule, M O Hume या सर हेनरी कॉटन। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष, अध्यक्ष जो थे ये थे जॉर्ज यूल। ऑप्शन बी इसका जो है सही हो जाएगा। ये जो इलाहाबाद का जो चौथा अधिवेशन हुआ था इलाहाबाद में 1888 में, ठीक, चौथा अधिवेशन जो है इलाहाबाद 1888 का जो अधिवेशन था, ठीक है, इसमें इसके अध्यक्ष जो हैं ये बनाए गए थे। निम्नलिखित में से किस तिथि को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी? 16 अक्टूबर 1905 को, 5 अक्टूबर 1905 को, 20 जुलाई 1905 को या 16 अगस्त 1905 को। तो बंगाल विभाजन की घोषणा जो करी गई ये करी गई थी 20 जुलाई 1905 को। और जो है प्रभावी कब हुआ? 16 अक्टूबर 1905 को, ठीक है। अगर प्रभावी पूछता है कब हुआ? 16 अक्टूबर 1905 को। घोषणा कब हुई? 20 जुलाई 1905 को।
लंदन में कर्जन वाइली की हत्या किसने की थी? उधम सिंह, मदनलाल ढींगरा, बसंत कुमार या वीबी वीपी वाडिया। तो लंदन में कर्जन वाइली की हत्या जो करी, ये करी मदनलाल ढींगरा ने। ये करी कब थी? 1909 में। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? महात्मा गांधी के द्वारा, विजय राघवाचार्य के द्वारा, सी आर दास के द्वारा या वीजी तिलक के द्वारा। तो असहयोग आंदोलन का जो है जो प्रस्तुत किया गया प्रस्ताव जो है प्रस्तुत किया गया, ये प्रस्तुत किया गया सी आर दास के द्वारा। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। और ये किस अधिवेशन में ये प्रस्ताव रखा था इन्होंने? तो नागपुर के अधिवेशन में रखा था ये। ये नागपुर के अधिवेशन में इन्होंने अपना प्रस्ताव रखा था। नागपुर का अधिवेशन कब हुआ था? ये हुआ था 1920 में। और इस इस अधिवेशन में जो अध्यक्ष कौन थे? वो थे राघवाचार्य। ठीक, अध्यक्ष जो थे ये राघवाचार्य थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। गांधी जी के दांडी मार्च की तुलना नेपोलियन के पेरिस मार्च और मुसोलिनी के रोम मार्च से किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने, सुभाष चंद्र बोस ने, सरदार पटेल ने या राजेंद्र प्रसाद ने? तो जो गांधी जी का दांडी मार्च था, इसकी तुलना नेपोलियन के पेरिस मार्च और मुसोलिनी के रोम मार्च से जो करी, ये करी सुभाष चंद्र बोस ने। उन्नीस सौ सैंतीस के चुनावों में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या कितनी थी? आठ, छः, पाँच या दस? तो उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत जो प्राप्त किए थे जिन प्रांतों से, उनकी संख्या पाँच थी। और ये प्रांत कौन-कौन से थे? तो ये थे मद्रास, संयुक्त प्रांत, बिहार, उड़ीसा और मध्य प्रदेश, मध्य प्रांत। ठीक है, ये पांच प्रांत कौन-कौन से थे? मद्रास, संयुक्त प्रांत, उड़ीसा, बिहार और मध्य प्रांत। समाचार पत्रों का मुक्तिदाता किसे कहा जाता, जाता है? Lord Amherst, William Bentinck, Auckland, Charles Metcalfe. तो समाचार पत्रों का मुक्ति मुक्तिदाता कहते हैं चार्ल्स मेटकॉफ को। तो ऑप्शन डी इसका जो है सही हो जाएगा। इन्होंने क्या किया था? समाचार पत्रों पर जो प्रतिबंध था इन, इसको जो है हटा दिया था।
भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान निम्न में से किसने भूमिगत रेडियो का संचालन किया था? उषा मेहता, राम मनोहर लोहिया, अरुणा आसफ अली। तो इसमें जो है भूमिगत रेडियो का संचालन जो किया था वो तीनों ने किया था। तो उपरोक्त सभी जो है ऑप्शन डी इसका सही होगा। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? 1930, 1931, 1932 या 1934? तो गांधी इरविन समझौता जो हुआ था ये हुआ था 1931 में। निम्न में से किस ग्रह के दिन का मान और अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान है? मंगल, बृहस्पति, शुक्र या शनि? तो दिन का मान और अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान जो ग्रह है वो हो जाएगा मंगल ग्रह। ऑप्शन ए इसका सही होगा। और पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसे बोलते हैं? तो शुक्र को बोलते हैं। उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों में उगने वाले वनस्पति को किस नाम से जाना जाता है? ट्रोपोफाइट, जेरोफाइट, हेलोफाइट या लिथोफाइट? तो उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों में जो वनस्पति उगती है उसको जानते हैं जीरोफाइट से। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। वर्मी कल्चर किससे संबंधित है? केचुआ पालन से, मत्स्य पालन से या रेशम कीट पालन से? तो वर्मी कल्चर जो संबंधित है ये संबंधित है केचुआ पालन से। तो ऑप्शन ए इसका जो है सही हो जाएगा। मत्स्य पालन का संबंध किससे है? पिसीकल्चर से। ठीक है। और सेरीकल्चर रेशम कीट पालन, सेरीकल्चर रेशम कीट पालन, पिसीकल्चर मत्स्य पालन, वर्मी कल्चर केचुआ पालन। टिहरी बांध परियोजना किस नदी पर है? अलकनंदा एवं भगीरथी, भगीरथी एवं भिलंगना, भिलंगना एवं अलकनंदा, अलकनंदा एवं पिंडार। तो टिहरी बांध परियोजना जो है ये भगीरथी एवं भिलंगनंदा, भिलंगना जो नदी है इस पर है। तो ऑप्शन बी इसका सही होगा। और ये जो है टिहरी बांध किस राज्य में है? उत्तराखंड राज्य में है। भारत का न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? गोवा, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या नागालैंड? तो न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? सिक्किम है। और पूछ ले कि अधिकतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है तो उत्तर प्रदेश है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? वन अनुसंधान संस्थान देहरादून, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान जोधपुर, हिमालय वन अनुसंधान संस्थान शिमला। तो तीनों जो हैं सही हैं। ठीक, तो उपरोक्त में से सभी जो है ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित किया गया था? 2005 में, 2007 में, 2009 में या 2012 में? 2005 में जो है महिला संरक्षण अधिनियम जो है घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम जो वह पारित किया गया था। विश्व के पहले नैनो यूरिया संयंत्र को किस राज्य में स्थापित किया गया है? हरियाणा में, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में या मध्य प्रदेश में? तो विश्व के पहले नैनो यूरिया संयंत्र को स्थापित किया गया है गुजरात राज्य में। BBC Indian sports women of the year 2022 पुरस्कार किसने जीता है? निकहत जरीन ने, पीवी सिंधु ने, मीराबाई चानू ने या इनमें से कोई नहीं? तो मीराबाई चानू ने जो है BBC Indian sports women of the year 2022 पुरस्कार जीता है और यह लगातार दूसरी बार इन्होंने खिताब जीता है। ये लगातार दूसरी बार इन्होंने खिताब खिताब जीता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? जयपुर, भोपाल, वाराणसी, दिल्ली। तो सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन जो किया गया किया गया द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। कहाँ किया गया? भोपाल में। हाल ही में भारत के किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में लिथियम के भंडार मिले हैं? राजस्थान, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश या लद्दाख? तो जम्मू कश्मीर जो केंद्रशासित प्रदेश है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, लिथियम के भंडार मिले हैं और यह कितना है? पाँच पॉइंट नौ मिलियन टन। ये कितना भंडार इसका अनुमान लगाया गया? पाँच पॉइंट नौ मिलियन टन का इसमें जो है अंदाज़ा लगाया गया है। बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में केंद्र सरकार ने कितने रुपए के खर्च का लक्ष्य रखा है? पैंतालीस पॉइंट जीरो तीन लाख करोड़, सैंतालीस पॉइंट तीन जीरो लाख करोड़, सैंतालीस पॉइंट चार पाँच लाख करोड़ या तैंतालीस पॉइंट जीरो तीन लाख करोड़। तो बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में केंद्र सरकार ने जो है पैंतालीस पॉइंट तीन लाख करोड़ का जो है लक्ष्य रखा है। तो ऑप्शन ए इसका सही होगा।
हाल ही में हुए राज्यपाल की नियुक्तियों के संबंध में कौन सा सही सुमेलित है? ठीक है, तो एक तरफ दिए हुए राज्यपाल और दूसरे दिए हुए राज्य। तो फागू चौहान जो हैं ये सिक्किम सही नहीं होगा, हिमाचल प्रदेश शिव प्रताप शुक्ल तो यही सही है। ठीक है, पूछ रहा है सही सुमेलित कौन सा है, तो इसमें हो जाएगा कि हिमाचल प्रदेश जो राज्य है, इसमें तो एक तो उल्टा लिखा हुआ है इसमें, तो हिमाचल प्रदेश जो राज्य है इसके राज्यपाल हैं शिव प्रताप शुक्ल। बाकी देख लेते हैं सही कौन से रहेंगे। तो फागू चौहान जो राज्यपाल हैं किस राज्य की हैं? मेघालय राज्य की हैं। राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर राज्यपाल हैं किस राज्य के? बिहार राज्य के। सीपी राधाकृष्णन राज्यपाल जो हैं ये जो हैं झारखंड राज्य के राज्यपाल हैं। ठीक, फागू चौहान जो राज्यपाल हैं मेघालय के हैं, सीपी राधाकृष्णन झारखंड की हैं, झारखंड के हैं, राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर राज्यपाल हैं बिहार राज्य के हैं, और शिव प्रताप शुक्ल जो राज्यपाल हैं ये हैं हिमाचल प्रदेश के। The blue book a writer's journal पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई है? अमिताभ कुमार के द्वारा, जे साई दीपक के द्वारा, रस्किन बॉन्ड के द्वारा या गौतम बोरा के द्वारा? The blue book a writer's journal जो लिखी गई है ये लिखी गई है अमिताभ कुमार के द्वारा, तो ऑप्शन ए इसका सही होगा। फरवरी 2023 में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? Papua New Guinea, Australia, Fiji या फ्रांस में? तो फिजी में जो है बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन 2023 का जो किया गया। किस देश के राष्ट्रपति अब्देल फताह अल सीसी भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि थे? तुर्की, यमन, ओमान या मिस्र? तो राष्ट्रपति जो हैं अब्देल फताह अल सीसी ये मिस्र देश के हैं, जो कि चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि बुलाए गए थे। तो भी ध्यान रखना है कि मिस्र के जो राष्ट्रपति कौन है? अब्देल फताह अल सीसी हैं। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 के आधार पर नवाचार के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? चालीसवां, तैंतालीसवां, चौवालीसवां या इनमें से कोई नहीं। तो नवाचार के आ, मामले में 2022 का जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो है उसमें नवाचार के मामले में भारत का स्थान जो है वो है चालीसवां। तो ऑप्शन ए इसका सही होगा। पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर है स्विट्जरलैंड। पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड है, चालीस स्थान पर भारत है।
दुनिया का पहला नेजल कोविड वैक्सीन किस कंपनी ने विकसित किया है? ऑप्शन है Serum Institute of India, Johnson and Johnson, Bharat Biotech या फाइजर। दुनिया का पहला नेजल कोविड वैक्सीन जो विकसित किया है, ये विकसित किया है भारत बायोटेक ने। तो ऑप्शन सी इसका सही होगा। और इसका नाम क्या रखा है इन्होंने? नाम क्या रखा है? INCOVAC, I N C O V A double C. इसका नाम क्या है? इनकोवैक। और इनकोवैक के पहले इसका नाम जो रखा गया था वो क्या रखा गया था? B B V one five four. तो यही पूछ लेता है कि इनकोवैक के पहले इसका नाम क्या था, वो था B B V one five four. कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? श्वसन, प्रोटीन संश्लेषण, कार्बोहाइड्रेट संश्लेषण या उत्सर्जन। तो कोशिका में राइबोसोम की जब अनुपस्थित होगी तो जो कार्य है प्रोटीन का संश्लेषण, ये नहीं होगा, क्योंकि राइबोसोम का कार्य ही है प्रोटीन का संश्लेषण करना। ऐसे रोग जो बहुत समय तक बने रहते हैं उन रोगों को कहा जाता है तीव्र, रोग लक्षण, चिरकालिक या रोग चिन्ह। तो वो रोग जो बहुत समय तक बने रहते हैं उन रोगों को कहा जाता है चिरकालिक। इनमें से कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है? पत्ती, जड़, हरित लवक या स्टोमेटा। तो प्रकाश संश्लेषी अंगक जो है वो है हरित लवक। निम्न में से सामान्यतः किसका उपयोग पादप कोशिका द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए किया, किया जाता है? कार्बोहाइड्रेट, एमिनो अम्ल, विटामिन सी या वसा अम्ल। तो कार्बोहाइड्रेट का जो है उपयोग जो है सामान्यतः पादप कोशिका द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए किया जाता है। फ्लोएम से खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधों में किस दिशा में होता है? केवल नीचे की ओर, केवल ऊपर की ओर, ऊपर और नीचे दोनों की ओर, इनमें से कोई नहीं। तो फ्लोएम से खाद्य पदार्थों का परिवहन जो है पौधों में ऊपर और नीचे दोनों की ओर होता है। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोग ये भी ध्यान रखना कि खाद्य पदार्थों का परिवहन किसके द्वारा होता है? फ्लोएम के द्वारा। पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं पत्तियों में, कोशिकीय रिक्तियों में, रिक्तिकाओं में, छाल में या उपयुक्त सभी में। तो पादप अपशिष्ट जो संचित संचित रहते हैं ये तीनों में संचित रहते हैं। तो ऑप्शन सी डी जो है सही हो जाएगा इसका। बीजरहित पौधों के उत्पादन में सहायक होते हैं साइटोकाइनिन, ऑक्सिन, जिब्रेलिन्स, ऑक्सिन और जिब्रेलिन्स दोनों। तो बीज रहित पौधों के उत्पादन में सहायक होते हैं ऑक्सिन और जिब्रेलिन्स दोनों। ये दोनों क्या हैं? ये पादप हार्मोन है। ये दोनों पादप हार्मोन हैं।
निम्नलिखित में किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है? समतल दर्पण द्वारा, अवतल दर्पण द्वारा, उत्तल दर्पण द्वारा या सभी के द्वारा? तो वास्तविक वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब जो मिल सकता है वो मिल सकता है अवतल दर्पण के द्वारा। सामान्य नेत्र अधिकतम कितनी दूरी तक वस्तुओं को साफ साफ देख सकता है? 25 मीटर, 25 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर या अनंत। तो सामान्य नेत्र जो है अधिकतम अनंत दूरी तक साफ साफ देख सकता है। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं जनित्र, गैल्वेनोमीटर, एमीटर, मीटर। तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं जनित्र। अगर भूल जाओ याद रखना जनरेटर, क्योंकि उससे भी जो है लाइट बनती है। धारणा जनरेटर से जनित्र, तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति जनित्र। विस्थापन की दर को कहा जाता है त्वरण, चाल, वेग या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो विस्थापन की दर कहलाती है वेग। दो कणों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल होता है उनके बीच की दूरी के समानुपाती, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती, वर्ग के समानुपाती या व्युत्क्रमानुपाती। तो दो कणों के बीच गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो ऑप्शन बी इसका सही होगा। इसका मतलब ये है कि जैसे दो कण हैं, इनके बीच की जितनी दूरी बढ़ेगी इनके बीच जो गुरुत्वाकर्षण बल जो है उतना ही कम होता जाएगा। निम्नांकित में से लवण का उदाहरण है H C L, N A C L, N A O H, K O H. तो लवण का उदाहरण कौन सा है? N A C L. N A C L का फुल फॉर्म क्या है? Sodium chloride. N A O H sodium hydroxide और के ओ एच पोटेशियम हाइड्रोक्साइड ये क्षार हैं और एच सी एल जो है ये अम्ल है। एम जी में इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी? दस, बारह, चौदह या सोलह। तो एम जी में इलेक्ट्रॉन की संख्या हो जाएगी दस। ऑप्शन ए का सही होगा, क्योंकि इसमें जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन संख्या होती है बारह होती है। आप देख रहे हो कि दो जो है इसने इलेक्ट्रॉन त्याग दिए हैं, तो बारह माइनस दो दस, दस इलेक्ट्रॉन संख्या इसमें हो जाएगी। द्विबंध वाले रासायनिक बंधन से बंधे परमाणुओं के मध्य कितने इलेक्ट्रॉनों को साझा करता हो, साझा होता है? दो, चार, छः, आठ। तो द्विबंध वाले रासायनिक बंधन से बंधे परमाणुओं के मध्य जो है चार इलेक्ट्रॉनों को, चार इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है। द्रवीभूत पेट्रोलियम गैस का अवयव है ब्यूटेन, प्रोपेन, एथेन या सभी। तो द्रवीभूत पेट्रोलियम गैस का जो अवयव है ये प्रोपेन, ब्यूटेन, एथेन ये सभी हैं, तो इसलिए ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। एलपीजी का मुख्य अवयव क्या है? तो वह ब्यूटेन है।
एलपीजी का जो है मुख्य अवयव है ब्यूटेन है, ठीक है। और ब्यूटेन में, इसमें क्या है, एलपीजी में क्या है कि कोई भी स्मेल नहीं होती है एलपीजी गैस में, ठीक है। तो इसमें क्या है, गंध के लिए इथाइल मरकैप्टन को मिलाया जाता है। किसको मिलाया जाता है? इथाइल मरकैप्टन को मिलाया जाता है। जो क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा जाता है कि एलपीजी में गंध के लिए कौन सा जो है गंधक मिलाया जाता है, तो मिलाया जाता है इथाइल मरकैप्टन। एक सहसंयोजी यौगिक का नाम बताएँ जिसका उपयोग हम दैनिक जीवन में करते हैं। H two O, C O two, N A C L या मीथेन। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option A, H two O जल, जिसका उपयोग दैनिक जीवन में हम लोग करते हैं। एल्डिहाइड श्रेणी के यौगिकों में निम्नांकित में से कौन सा क्रियाशील समूह विद्यमान होता है? O H, C double O H, C H O या एन एच टू। तो एल्डिहाइड श्रेणी के यौगिकों में जो है सी एच ओ जो है ऑप्शन सी का सही हो जाएगा। सी एच ओ जो है क्रियाशील समूह विद्यमान होता है। हमारे संविधान में नीति निदेशक सिद्धांत कानूनी न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय है, अर्ध परिवर्तनीय है, आंशिक रूप से अपरिवर्तनीय है या अदालतों द्वारा अपरिवर्तनीय है। तो हमारे संविधान में नीति निर्देशक सिद्धांत जो है वो कानूनी अदालतों द्वारा अपरिवर्तनीय है, मतलब ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में केंद्रशासित प्रदेश दिल्ली तथा पुदुचेरी के निर्वाचित सदस्यों को भी शामिल किया गया? इकसठवां संविधान संशोधन, उनहत्तरवां संविधान संशोधन, सत्तरवां संविधान संशोधन या इक्यानवा संविधान संशोधन के द्वारा। तो जो है सत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में केंद्रशासित प्रदेश जो दिल्ली और पुदुचेरी है के निर्वाचित सदस्यों को शामिल किया गया। सरकार की मंत्रिमंडल प्रणाली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? व्यक्तिगत उत्तरदायित्व, सामूहिक उत्तरदायित्व, किसी का भी उत्तरदायित्व नहीं, गैर उत्तरदायित्व। सरकार की मंत्रिमंडल प्रणाली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है सामूहिक उत्तरदायित्व। केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी कौन है? महान्यायवादी, मंत्रिमंडल सचिव, गृह सचिव या प्रधानमंत्री का प्रमुख सचिव। तो केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी जो है मंत्रिमंडल सचिव है।
कौन सा स्थानीय सरकार का मामला नहीं है? सार्वजनिक व्यवस्था, सार्वजनिक स्वास्थ्य, स्वच्छता, कानून और व्यवस्था, लोकोपयोगी सेवाएँ। तो कानून और व्यवस्था जो है स्थानीय सरकार का मामला नहीं है। विधायकों तथा सांसदों द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रतिज्ञा का प्रारूप किस अनुसूची में वर्णित है? दूसरी, तीसरी, चौथी या छठी? तो विधायकों तथा सांसदों द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रतिज्ञा का शपथ या प्रतिज्ञा का प्रारूप जो है तीसरी अनुसूची में वर्णित है। टोटल अनुसूची कितनी है? बारह है। राष्ट्रीय स्मारकों, स्थानों तथा वस्तुओं का संरक्षण किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद सैंतालीस, अनुच्छेद अड़तालीस, अनुच्छेद उनचास या अनुच्छेद पचास में। तो अनुच्छेद उनचास में राष्ट्रीय स्मारकों, स्थानों तथा वस्तुओं का संरक्षण वर्णित है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद 375 में, अनुच्छेद 315 में, अनुच्छेद 335 में या अनुच्छेद 365 में? तो अनुच्छेद 335 में, ठीक है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 335 में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान जो है किया गया है। आर्थिक आयोजन एक अनिवार्य अभिलक्षण है मिश्रित अर्थव्यवस्था का, द्विविध अर्थव्यवस्था का, समाजवादी अर्थव्यवस्था का या पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का। तो आर्थिक नियोजन जो है एक अनिवार्य अभिलक्षण है समाजवादी अर्थव्यवस्था का। निम्नलिखित में से भारतीय अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है कपड़ा उद्योग, वस्तुओं का परिवहन, डेयरी या चीनी उद्योग। तो तृतीय क्षेत्र में आता है वस्तुओं का परिवहन। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार वर्तमान राज्य में शहरीकरण का स्तर क्या है? तो बिहार राज्य में शहरीकरण का स्तर है पंद्रह पॉइंट तीन परसेंट, बाईस पॉइंट चार परसेंट, सोलह पॉइंट दो परसेंट। तो इसका आंसर हो जाएगा सोलह पॉइंट दो परसेंट। केंद्रीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में निर्धारित विकास की सात प्राथमिकताएं, जिसे सप्तऋषि नाम दिया गया है, में शामिल हैं सक्षमता को सामने लाना, हरित विकास, वित्तीय क्षेत्र, इनमें से सभी। तो केंद्रीय बजट जो आया दो हज़ार तेईस चौबीस का, इसमें निर्धारित विकास की सात प्राथमिकताएं बताई, जिसे नाम दिया गया सप्तऋषि, जिनमें सात जो चीज़ें शामिल हैं इनमें से तीन यहाँ पे लिखी हुई हैं, ठीक है, इसलिए इसमें इनमें सभी जो सही हो जाएगा क्योंकि तीनों ही जो हैं सप्तऋषि में शामिल हैं।
बिहार के निम्न हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? रोहतास पहाड़, उत्तर पश्चिम की पहाड़ियाँ, खड़गपुर पहाड़ियाँ, उत्तर गंगा का मैदान। तो बिहार का जो क्षेत्र है, ठीक है, इनमें से रोहतास पठार, उत्तर पश्चिम के पहाड़ियाँ, खड़गपुर पहाड़ियाँ, इनमें देखना है कि भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना कौन सा है इन तीनों में, इन, इन चारों में, ठीक है। तो इसका हो जाएगा खड़गपुर की पहाड़ियाँ। इन चारों में जो है खड़गपुर की पहाड़ियाँ जो है भूतात्विक दृष्टि से बिहार के हिस्से में अपेक्षाकृत सबसे पुराना है। निम्नलिखित भारतीय द्वीपों में से कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य है? एलिफेंटा, निकोबार, रामेश्वरम या सालसेट। तो निकोबार जो द्वीप है यह भारत और श्रीलंका के मध्य है। नहीं, इसका आंसर रामेश्वरम होगा। ठीक है, भारत और श्रीलंका जो है इन, इन दो देशों के बीच में जो रामेश्वरम द्वीप है यह स्थित है। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र, गंगा, गोदावरी या सिंधु। तो भारत की सबसे लंबी नदी जो है वो है गंगा नदी। इसकी लंबाई कितनी है? दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर। रेगुर किसका नाम है? लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी या लेटराइट मिट्टी। तो रेगुर जो नाम है यह नाम है काली मिट्टी का। एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह कहलाता है आकाशगंगा, नक्षत्र, एंड्रोमीडा या सौरमंडल। तो एक निश्चित आकृति में जो तारों जो तारों ताराओं का समूह होता है उसे नक्षत्र मंडल बोलते हैं। विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल, 22 मार्च, 7 अप्रैल या 7 मार्च। तो विश्व पृथ्वी दिवस जो मनाया जाता है मनाया जाता है 22 अप्रैल को। यदि दो स्थानों की स्थिति में 90 डिग्री देशांतर का अंतर है तब दोनों स्थानों के बीच समय का अंतर होगा 3 घंटे, 6 घंटे, 9 घंटे या 12 घंटे। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि पृथ्वी जब 1 डिग्री घूमती है, ठीक है, तो 4 मिनट का समय लेती है। ठीक, ये आपको ध्यान रखना कि पृथ्वी जब 1 डिग्री घूमती है, एक देशांतर डिग्री घूमती है, वो 4 मिनट का समय लेती है। तो यहाँ कितनी डिग्री की बात हो रही है? 90 डिग्री देशांतर की। तो इसमें डायरेक्ट 90 को 4 से गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा टाइम। ठीक है, अब चूँकि यहाँ पे घंटे में समय दिया हुआ है, इसको घंटे में बदलेंगे, घंटे बदलने के लिए 60 से इसको भाग दे देंगे तो छः छत्तीस, तो ये आ जाएगा 6 घंटे। ठीक है, ये 6 घंटे समय जो है आ जाएगा। तो क्या है कि दो स्थानों की स्थिति में अगर 90 डिग्री स्थानांतर का अंतर है तब दोनों स्थानों के बीच का समय अंतर क्या होगा? तो होगा 6 घंटे।
निम्नलिखित संबंधित धाराओं में से कौन हिंद महासागर की धारा नहीं है? अगुलहास धारा, मोजाम्बिक धारा, दक्षिण हिंद महासागरीय धारा, बेंगुएला धारा। तो संबंधित धाराओं में से जो हिंद महासागर की धारा नहीं है वो है बेंगुएला धारा। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अगुलहास धारा, मोजाम्बिक धारा, दक्षिण हिंद महासागर धारा, ये तीनों जो हैं हिंद महासागर की धाराएं हैं। और बेंगुएला धारा जो है ये दक्षिण अटलांटिक महासागर की धारा है। ये दक्षिण अटलांटिक महासागर, बेंगुएला धारा जो है दक्षिण अटलांटिक महासागर की धारा है और ये ठंडी धारा है। ठीक है, ध्यान रखना है कि बेंगुएला धारा जो है ठंडी धारा है। इनमें से कौन सा झील उत्तरी अमेरिका के ग्रेट लेक्स का हिस्सा नहीं है? ऑप्शन है बियर, सुपीरियर, ह्यूरॉन, मिशिगन। तो ग्रेट लेक्स जो है ये झीलों का समूह है, ये कहाँ पर है? तो यह उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के उत्तर पूर्व में, उत्तरी अमेरिका जो महाद्वीप है उसके उत्तर पूर्व में ग्रेट लेक्स झीलों का समूह है, जिसमें ह्यूरॉन, सुपीरियर, मिशिगन, ठीक है, ईरी और ओंटारियो, ईरी, ओंटारियो, ये पांच झीलें इसमें शामिल हैं। ठीक, इसमें से बियर जो झील है इससे इसमें शामिल नहीं है। ठीक है, तो ग्रेट लेक्स में जो पांच झीलें कौन कौन सी हैं? ह्यूरॉन, सुपीरियर, मिशिगन, ईरी और ओंटारियो, ये पांच झीलें हैं। ये स्थित कहाँ पर है? ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के उत्तर पूर्व क्षेत्र में स्थित है। जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है भोजन, औषधि, औद्योगिक उपयोग, पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन। तो जैव विविधता का जो सबसे महत्वपूर्ण पहलू है वो है पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन। पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, ऑक्सीजन के कारण या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि जो होती है वो होती है कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण इनमें से किससे शुरू हुआ? क्योटो प्रोटोकॉल, पृथ्वी शिखर सम्मेलन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल या जी एट शिखर सम्मेलन। तो क्योटो प्रोटोकॉल के तहत जो है कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण जो है शुरू किया गया। ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है सोलह सितंबर को, पाँच जून को, तेईस मार्च को या इक्कीस अप्रैल को। तो ओजोन संरक्षण परत संरक्षण दिवस जो मनाया जाता है मनाया जाता है सोलह सितंबर को।
राजीव गांधी वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है शैक्षिक तथा शोध संस्थाओं को, वन्य और वन्यजीव अधिकारियों को, वन्यजीव संरक्षकों को या उपयुक्त सभी को। तो राजीव गांधी वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार जो दिया जाता है, ये दिया जाता है उपयुक्त सभी को। भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान स्थित है मुंबई में, लखनऊ में, नई दिल्ली में या बेंगलुरु में। तो भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान जो स्थित है, ये स्थित है नई दिल्ली में। निम्न में से किसकी my picture of free India नामक पुस्तक की रचना पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, बलवंत राय मेहता, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से महात्मा गांधी ने जो है my picture of free India पुस्तक जो लिखी है और इसकी रचना जो है पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। बिहार विधानसभा में सीटों की संख्या कितनी है? दो सौ चौंतीस, दो सौ छत्तीस, दो सौ तैंतालीस या दो सौ इकतालीस। तो बिहार विधानसभा में सीटों की कुल संख्या है दो सौ तैंतालीस। निम्न में से कौन पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है? वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम, औद्योगिक नीति, शिक्षा नीति। तो इनमें से पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित जो है चारों हैं, वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम, औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति। क्योंकि क्या है कि औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति में भी जो है पर्यावरण दृष्टिकोण को सम्मिलित किया, किया, किया जाता है इसमें, इसलिए वन नीति और पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम तो देख के मालूम हो जाएगा, औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति भी इसमें शामिल रहेंगे। तो इसमें कोड आंसर क्या हो जाएगा? सभी चारों। निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है? धान का खेत, वन, घास का मैदान, झील। तो वन, झील और घास का मैदान जो है ये प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र, पारिस्थितिक तंत्र हैं। तो कौन सा आंसर हो जाएगा इसमें? धान का खेत, जो कि कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है। और इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययता है यह किस आंदोलन का नारा है? एपिको आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन, चिपको आंदोलन या इनमें से कोई नहीं। तो पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययता है ये चिपको आंदोलन का नारा है। चिपको आंदोलन ये हुआ कहाँ था? ये उत्तराखंड के उत्तराखंड में हुआ था। चिपको आंदोलन जो है उत्तराखंड में हुआ था। ये कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तर के दशक में। तो ये सेट जो है समाप्त होता है। अगर आपको पसंद आया हो तो आप लोग इसे लाइक कर देना, और इसकी जो PDF है, PDF जो है इसकी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, और टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।